जय हिंद दोस्तों, फाइनली भाई आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है, क्योंकि यहाँ पर एक और सेंटर की रिलेशन भर्ती निकल गई है और इस रिलेशन भर्ती में पूरे भारत के बच्चे हिस्सा ले सकते हैं जिनके पास रिलेशन है। साथ में यहाँ पर ओपन कैंडिडेट भी हिस्सा ले सकते हैं जिनके पास म्यूजिशियन बजाना आता है या म्यूजिशियन का सर्टिफिकेट है या जिन पे स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है। मैं आपको इसकी पूरी जानकारी बताने वाला हूं। और भाई ये बता दूं, देखो काफ़ी बच्चों को ना इस भर्ती के बारे में पता चल चुका है, क्योंकि ये वीडियो मैं काफ़ी लेट डाल रहा हूँ। नोटिफिकेशन मैंने टेलीग्राम पर डाल दिया था, आपने अगर टेलीग्राम के साथ जुड़े हुए होंगे तो आपको ये नोटिफिकेशन पहले मिल गया होगा। अब मैं आपको ये बताने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से कि भाई इसकी एज कट ऑफ क्या रहेगी, एज लिमिट क्या रहेगी, अब ये कौन से सेंटर की भर्ती है, कब आपको इस सेंटर की भर्ती में जाना है, लगभग कितनी वैकेंसी आने की पूरी उम्मीद रहेगी इस सेंटर में, जो भी प्रोसेस रहेगा वो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। और कुछ बच्चों का सवाल ये भी रहेगा कि भाई ये जो चार्ट है, जो ये सेंटर वाला निकला है, ये रियल है फेक है, ये आपको मैं इस वीडियो में बता दूं तो ये चार्ट रियल है, ये सेंटर की भर्ती होने वाली है। और मैंने आपको लगभग भाई बात करूं तो काफ़ी वीडियो के माध्यम से बताया था कि भाई सितंबर के महीने में काफ़ी हमारे रिलेशन सेंटरों की भर्ती स्टार्ट हो जाएगी और आपने देखा होगा लगभग चार पांच सेंटरों की भर्ती आ चुकी है। ठीक है, अब मैं वीडियो को शुरू करता हूं। बस आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को पूरी देख लेना, जितने भाई नए जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। ठीक है, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाली हुई है। तो भाई देखो ये कौन सा सेंटर है, सबसे पहले मैं आपको सेंटर बता दूं तो भाई आप यहाँ पर देख सकते हैं वाटर मार्क में भी लिखा हुआ artillery centre Nashik road camp, ये आर्टिलरी सेंटर है। ठीक है, नासिक में आपका सेंटर है और इसमें जो भर्ती शुरू होने वाली है तो यहाँ पर आप देखोगे तीन अक्टूबर से, और यहाँ पर आपको बताऊं और पाँच अक्टूबर तक, तीन चार पाँच को स्पोर्ट्समैन की भर्ती होगी जीडी के पद पे। ये स्पोर्ट्समैन वाले बच्चों के लिए, ठीक है, स्पोर्ट्समैन की भी भर्ती इसमें है। तीन चार पाँच अक्टूबर को भर्ती होगी, यानी कि तीन चार को भर्ती होगी, पाँच अक्टूबर को रिजर्व डे रखा गया है। ठीक है, और फिर यहाँ पर भाई जो हमारी रिलेशन वाली भर्ती, जितने भाई रिलेशन वाले हैं तो वीडियो में लाइक जरूर कर देना, क्योंकि काफ़ी बच्चों की डिमांड थी कि भाई इस पर वीडियो बना दो, कुछ अपने पर्सनल काम थे भाई इसलिए वीडियो नहीं ला पाया, दो तीन दिनों से वीडियो भी नहीं डल रही है। ठीक है, तो अब यहाँ पर आप देख लो कि भाई यहाँ पर लिखा हुआ है छः अक्टूबर से रिलेशन वाली भर्ती चालू हो जाएगी। ठीक है, बाकी आपको नोटिफिकेशन में पता चल जाएगा, मैं आपको एक एक पॉइंट क्लियर कर दूंगा। तो यहाँ पर भाई छः अक्टूबर को ना, जैसे कि आप देख सकते हैं कर्नाटका, केरला, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु की भर्ती होगी। ये राज्य वाले सिर्फ छः अक्टूबर को जाएं, बाकी अदर कोई ना जाए। अदर कोई जाएगा, मान लो मैं हरियाणा से हूँ, मैं छः को जाऊँगा तो भाई कोई फायदा नहीं रहेगा, मुझे बाहर कर देंगे, बोलेंगे कि जिस दिन आपके राज्य की भर्ती हो उस दिन आपको आना है। फिर यहाँ पर सात अक्टूबर का रिजर्व डे रखा गया है, उस दिन मंडे है। फिर यहाँ पर आठ अक्टूबर को, ठीक है, यहाँ पर आपकी देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश, गुजरात, यूपी और छत्तीसगढ़ और पंजाब, हरियाणा। तो यहाँ पर 8 अक्टूबर को भर्ती होगी। और किस किस की यहाँ पर जो भर्ती होगी कैटेगरी कौन सी है, तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं जीडी की और यहाँ पर किलर की। और एक बात ये ध्यान रखना, किलर की भर्ती सिर्फ वही बच्चा देख सकता है जिसका सेल्फ सेंटर है। जो बच्चा आर्टिलरी सेंटर हैदराबाद से या नासिक से जो भी बच्चा होगा वो सिर्फ इस भर्ती, इस सेंटर की भर्ती में किलर की भर्ती देख सकता। और कोई अदर बच्चा होगा कि भाई मेरा सेंटर महार है, मेरा सीएमपी सेंटर है, या मेरा पैरा का है, या मेरा थ्री एम ई का है, तो वो इस सेंटर की भर्ती में किलर की भर्ती नहीं देख सकता। सिर्फ जीडी और ट्रेडमैन की भर्ती देख सकता है। ये पॉइंट काफ़ी बच्चों का रहता है, तो इसीलिए मैं क्लियर कर रहा हूँ। उसके बाद भाई यहाँ पर आप देख सकते हैं नौ अक्टूबर को रिजर्व डे है, ठीक है। फिर यहाँ पर दस अक्टूबर को यहाँ पर जैसे कि आपके काफ़ी राज्य हैं, ठीक है, जैसे कि मध्य प्रदेश हो गया, राजस्थान, उत्तराखंड और महाराष्ट्र, वो यहाँ पर जो आपकी भर्ती होगी दस अक्टूबर को होगी और ग्यारह अक्टूबर को रिजर्व डे रखा गया। फिर यहाँ पर बारह अक्टूबर को आपको बता दूं जैसे कि असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और यहाँ पर आप देख सकते हैं मणिपुर, झार-, झारखंड, गोवा, सिक्किम, बिहार और उड़ीसा और वेस्ट बंगाल वाले बच्चों की बारह अक्टूबर को भर्ती होगी, ठीक है। और तेरह अक्टूबर को वही रिजर्व डे है। चौदह अक्टूबर को बात करूं तो जितने भी बच्चे कुछ आपके राज्य हैं जो स्टेट हैं वो यहाँ पर चौदह अक्टूबर को आ जाना। बाकी अगर आप मान लो कि हरियाणा से और हरियाणा की भर्ती आठ अक्टूबर को, और आप फिर बोलो कि भाई मैं चौदह अक्टूबर को भर्ती देख सकता हूँ, तो नहीं, जो बचे कुचे जितने भी आर ओ हैं वो चौदह अक्टूबर को आ जाना। फिर यहाँ पर पंद्रह अक्टूबर को रिजर्व डे है। सोलह अक्टूबर को भाई यहाँ पर बात करूँ तो देखो आप देख सकते हैं यहाँ पर ट्रेडमैन, ठीक है, ट्रेडमैन की भर्ती होगी आठवीं और दसवीं पास से, और यहाँ पर लिखा हुआ है all state UT of India से, यानी कि जो भी बच्चा है वो इसमें भाग ले सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद भाई यहाँ पर सत्रह अक्टूबर को रिजर्व डे रखा गया है। और एक सबसे बड़ी अच्छी बात आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बताऊँ तो अठारह अक्टूबर को ना अग्निवीर जीडी और यहाँ पर ट्रेडमैन के जो स्पोर्ट्समैन वाले बच्चे होंगे, ठीक है, उनकी यहाँ पर भाई दौड़ होगी, वो होगी यहाँ पर आपको बता दूं outstanding sportsman and tradesman musician category all state UT of India. तो भाई एक ये ओपन भर्ती होती है म्यूजिशियन के, जिस बच्चे पे म्यूजिशियन बजाना आता है, म्यूजिशियन का सर्टिफिकेट चाहिए, आपको पता बना के देते हैं। मैसेज कर देना जिस भाई को भी चाहिए, आपको डिटेल अपनी शेयर करनी होगी और आपका सर्टिफिकेट आपके घर कोरियर के माध्यम से आ जाएगा। और म्यूजिशियन की ओपन ये भर्ती है, इसके ऊपर मैं एक स्पेशल से अलग वीडियो डालूंगा। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं उन्नीस अक्टूबर को रिजर्व डे रखा गया है। फिर यहाँ पर आपको बता दूं तो बीस अक्टूबर को ना एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, जो बच्चा म्यूजिशियन की भर्ती पास कर लेगा, दौड़ पास कर लेगा, उनका एप्टीट्यूड टेस्ट होगा। जो यहाँ पर ट्रेडमैन म्यूजिशियन कैटेगरी में उनका जो पी एफ टी और पी एम टी यहाँ पर आप देख सकते हैं। फिर रिजर्व डे, और सभी बच्चों को ना सुबह छः बजे रिपोर्टिंग करनी है जो आपको डेट मिली है। ये तो मैंने आपको बता दी चार्ट का कि भाई इसमें ऐसे भर्ती होने वाली। अब इसकी एज कट ऑफ, एज लिमिट क्या, तो थोड़ा सा यहाँ पर गौर दे लो। देखो ये जीडी है, ये ट्रेडमैन है, ये क्लर्क है, तीनों पदों पे भर्ती होने वाली है। उम्र सीमा क्या है, साढ़े सत्रह से इक्कीस साल, ये सभी में सेम है, किसी में कोई चेंजमेंट नहीं है, ठीक है। अब इसकी एज का टॉप क्या है, एक अक्टूबर 2003 से एक अप्रैल 2007, इसके बीच में जो भी भाई है तो वो भर्ती देख सकता है, और सभी में सेम है, जीडी हो या क्लर्क हो या ट्रेडमैन हो, सभी की सेम होने वाली है, इसमें कोई बदलाव नहीं है। और जो, और मैं यहाँ पर एक भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी रखूँगा, जिस बच्चे की उम्र सीमा 21 साल से कम है, भले वो दो महीने हो एक महीने हो, तो वो बच्चा रिलेशन भर्ती देख सकता है। एज कट ऑफ को मत देखना, क्योंकि रिलेशन भर्तियों में भाई मौके मिलते हैं। अब ये तो हो गया भर्ती का। अब जिन बच्चों का एग्जाम है, ये लास्ट में बता रहा हूँ, जो बच्चे अभी तक डटे हुए हैं, जिनका एग्जाम आठ सितंबर को होने वाला है, तो उन भाइयों के लिए army relation bharti जो पेपर होगा हमारा, ठीक है, हर एक सेंटर में, उनके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें आपको टोटल इकहत्तर सौ प्लस क्वेश्चन मिलेंगे, प्रीवियस वाले देंगे, वो देंगे जो आपके एग्जाम में आएंगे, आलतू फालतू कुछ क्वेश्चन नहीं है। इसमें आपको प्रैक्टिस सेट मिलेंगे अस्सी, ठीक है, और पैंतीस ओरिजिनल पेपर मिलेंगे जो सेंटर वाले ओरिजिनल पेपर हैं। और जिस भाई को भी चाहिए तो ये दिया हुआ व्हाट्सअप नंबर है, इस नंबर पर मैसेज कर देना, आर्मी प्रीवियस वाले क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है, ये व्हाट्सअप पे पीडीएफ फॉर्म में मिलेंगे। जिस भाई को चाहिए, जिसकी तैयारी नहीं है कुछ भी, मान लो कि भाई मुझे नहीं पता पढ़ना क्या, बस आप इनको कर लेना। इतना मैं आपसे कहता हूँ, जितना भी समय आपके पास बचा, भले वो अब दस दिन बच रहे हों या पाँच दिन बच रहे हों, जो भी बच्चे इस वीडियो को जिस हिसाब से देखेंगे, आप इसमें से ना भाई कम से कम फिफ्टी परसेंट से कम से कम सत्तर परसेंट का आपका पेपर सॉल्व हो जाएगा, इतना मैं दावे के साथ कहता हूँ। हालांकि अगर आप पूरा पढ़ोगे तो आपको थोड़ा सा समय लगेगा और आपका जो पेपर है ना वो लगा लो अस्सी परसेंट से ऊपर भी इसमें से सॉल्व हो जाएगा। अब जिस बच्चे को चाहिए तो मैसेज कर देना। और बाकी भर्ती आ चुकी है, ये चार्ट रियल है, फेक नहीं है, अपनी तैयारी शुरू कर दो, ठीक है। तो यही अपडेट था आज की वीडियो में, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।